बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाली हूँ कि नमाज़ hijab किस तरह से बनाया जाता है। ये Scarf जो आज हम बनाने वाले हैं इसकी लंबाई जो है थोड़ी ज़्यादा रहती है और नीचे हम जो है इसके फ्रिल लगाने वाले हैं। तो ये hijab बन के बहुत आसानी से तैयार हो जाता है। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग और स्टिचिंग सीखते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्रैप fabric लिया है और ये fabric जो है इसकी विड्थ ज़्यादा है, यानी जो फिफ्टी नाइन सिक्सटी विड्थ का fabric होता है। मैं आपको दिखा देती हूँ खोल के, देखिए आप इसकी चौड़ाई देख सकते हैं। तो इस तरह का जो fabric होता है उससे जो है Abaya बनाने में भी आसानी हो जाती है। अगर आपको लॉन्ग Scarf बनाना है या hijab बनाना है या फिर अगर आप Jilbab बनाना चाहते हैं तो इस तरह का अगर आप fabric लेंगे तो बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं। तो इसकी आप विड्थ आप देख लीजिए, नॉर्मली जो है वो फोर्टी टू या फोर्टी फोर का fabric होता है और आप ये देख सकते हैं आ, ये जो हमारे पास है ये फिफ्टी सिक्स से ज़्यादा ही है। तो इसकी कटिंग करने के लिए हम पहले जो है फ़ोल्ड कर लेंगे इसे, यानी जितना लंबा आपको रखना है उस हिसाब से इसे हम फोल्ड करेंगे और जो इसकी लेंथ रहेगी, लंबाई जो पीछे की तरफ से आएगी वो जितनी विड्थ है वो हम उस हिसाब से लेंगे। तो यहाँ पे Scarf की लंबाई हम 45 इंच तक लेंगे क्योंकि 5 इंच का हम यहाँ पे जो है फ्री लगाने वाले हैं, जिससे जो है हमारी जो Scarf की लंबाई है बैक साइड से वो 50 इंच तक हो जाएगी। तो और ये जो खुला वाला पार्ट है ये हमारे सामने वाला हिस्सा रहेगा, तो इसकी लेंथ जो है हम 40 इंच तक ही रखेंगे। तो आपको जितनी भी रखना है आप रख सकते हैं। नॉर्मली जो है दो मीटर कपड़ा हम इसमें यूज़ कर रहे हैं। हमारे पास ये कपड़ा जो है वो चार मीटर के करीब है, लेकिन दो मीटर में हमारा ये Scarf बन जाएगा। तो इस तरह से मैंने क्रॉस करके जितनी हमने लंबाई ली थी फोर्टी फाइव उस तरह घुमाते हुए चले जाएंगे और जब आगे की तरफ हम आएंगे तो हमारी जो ये लंबाई है वो कम हो जाएगी। तो इस तरह हमने सर्कल में मार्क कर दिया है। सेम ऐसे ही हम इसकी कटिंग कर लेंगे, यानी ये इक्वली पूरा सर्कल नहीं रहेगा, आगे की तरफ का जो हिस्सा है वो थोड़ा सा लंबाई इसकी हमने कम ली है। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे इसकी कटिंग अच्छी तरह से कर दी है। यहाँ से हम जो है हमारे जो फेस का राउंड है इसकी गोलाई हाफ करके हम यहाँ पे निशान लगा देंगे। तो मेरी यहाँ पे जो फेस की गोलाई है वो इलेवन इंच है। तो देखिए मैंने यहाँ पे मार्क कर दिया है। तो आप अपने फेस के हिसाब से यहाँ पे मार्क कर सकते हैं। उसके बाद ये जो नीचे वाला हिस्सा रहेगा यहाँ पे हमें फ्रिल अटैच करना है, तो हम जो है इसकी फ्रिल कटिंग करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ कपड़े को देखिए आठ परतों में इस तरह से बिछा लिया है, यानी मैंने अच्छी तरह से फोल्ड करी। जो मेरे पास चार मीटर fabric था मैंने पूरे fabric को इस तरह से फोल्ड कर लिया है और चौड़ाई में हम यहाँ पे फाइव इंच लेंगे। तो इस तरह से देखिए हम मार्क कर देंगे। तो मार्क करने के बाद में हमें इसे सीधा इस तरह कर लेना है। और हम यहाँ पे एक साथ में कटिंग कर रहे हैं, लेकिन अगर आपके पास fabric कम है तो जब हम scarf cutting करेंगे उसमें से जो साइड में से fabric बचेगा वो आप यूज़ कर सकते हैं, या अलग से आप प्लेन fabric भी लेके यूज़ कर सकते हैं। तो मैं सेम fabric ही यूज़ कर रही हूँ।
तो यहाँ पे ये पूरी लंबाई आप देख सकते हैं, ये 4 मीटर की पूरी लंबाई मैंने यहाँ पे ले ली है। उसके बाद में मैं एक्स्ट्रा इसके अंदर 2 मीटर की लंबाई और लूँगी। उसके बाद में हमारी जो फ्रिल है वो इस तरह से बनेगी। आप चाहे तो नज़दीक नज़दीक भी इसमें प्लेट्स डाल सकते हैं। उसके बाद में हमें जो है हमारी जो Hijab cap का सामने वाला जो हैट होती है उसकी कटिंग हमें करनी है। तो उसके लिए जो बचा हुआ fabric है उसका क्रॉस करके हमने इस तरह रखा है। फिर दोबारा से हम फोल्ड करेंगे, इसे मैं टर्न कर देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये सामने वाली हमारी कैप बन जाएगी। इसकी लेंथ हम एट पॉइंट फाइव इंच ले लेते हैं। उसके बाद में हम चौड़ाई यहाँ पे 4.5 इंच लेंगे। हाफ इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा, तो हमें 4 इंच चौड़ी ही हैट हमारी सामने की मिलेगी। और फिर हम यहाँ पे इसे सर्कल निशान लगा देंगे और फिर इसकी कटिंग हम कर लेंगे इस तरह से। और ये जो Hijab की जो ये हैट होती है ये मैंने अलग-अलग तरीके से बेबी Hijab वगैरह में बना के बताया है, तो आप मेरी वीडियो पे ज़रूर विज़िट करिएगा। हर तरह से आपको जो है इस तरह इस कैप को लगाने का तरीका और इस Scarf को बनाने का तरीका सीखने मिलेगा। तो यहाँ पे हमने हैट की कटिंग कर ली है। तो देखिए फाइनल लुक आपको इस तरह से दिखाई देगा बनने के बाद में। तो मैंने जो कटिंग की है और मैंने फ्रिल वाला हिस्सा जो है ज़्यादा कट किया है, तो मैंने यहाँ पर 2 मीटर की एक्स्ट्रा जो है पट्टी इस तरह कट कर ली है। जितनी भी मुझे लगेगी मैं उसमें यूज़ करूँगी। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमें इसे जॉइंट करना है। ये सामने वाला पार्ट है जो हम सिलाई लगाएंगे इसमें। सबसे पहले हमें जो है हमारे Scarf की जो हैट है ये हम लगाएंगे। तो इसके लिए हमें पहले इसे बंद करना होगा सिलाई लगा के। तो हम इसे पलट के यानी उल्टी तरफ से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। और जब हम इसमें सिलाई लगाएंगे तो हम थोड़ा सा पार्ट जो है इसमें छोड़ देंगे, इस पर सिलाई नहीं लगाएंगे, क्योंकि हमें यहाँ से इसे पलट के सीधा कर लेना है, ताकि जब हम इस कैप को हमारे Scarf में अटैच करें तो ये फिनिशिंग के साथ में लग जाए। तो यहाँ पे देखिए हमने सिलाई लगा दी है। तो यहाँ से हम इसे पलट देंगे। तो देखिए मैंने इसे यहाँ से पलट दिया है। इसके बाद में हम आ, किसी नोकीली चीज़ से इसका पॉइंट निकाल लेंगे। तो सीज़र से ही मैं यहाँ पे इसका पॉइंट निकाल लेती हूँ। दोनों तरफ का पॉइंट हम इस तरह से निकाल देंगे बाहर की तरफ। उसके बाद में इसे हम बराबर करते हुए जो हमने यहाँ से खुला हिस्सा छोड़ दिया था यहाँ पे हम सिलाई लगा के इसे बंद कर देंगे। अगर आपको डिज़ाइनर लेस बनाना सीखना है या आपको शौक़ है लेस वगैरह बनाने का तो आ, मेरा जो दूसरा चैनल है हिनाज स्टिचिंग ट्यूटोरियल्स, तो आप जो है उस पर सीख सकते हैं। मैं उसका लिंक इंशाल्लाह आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो मैंने यहाँ पे हेड पे साइड में सिलाई लगा दी है। इसके बाद में हम इसे देखिए इस तरह से बराबर कर देंगे और इसका जो सेंटर पॉइंट है हम मार्क करके रख लेंगे। और यहाँ पे जहाँ पे हमें जो है हमारी हेड को अटैच करना है इस हिस्से पे हमें सिलाई लगानी होगी। तो हमने यहाँ पे देखिए पहले से ही निशान लगा दिया था कट करके हल्का सा। तो दोबारा से जो है हम चौक से भी इस पे निशान लगा देंगे बाद में। और इस हिस्से को हम दो बार इस तरह से फोल्ड करेंगे। लेकिन जो हमने मार्क किया है देखिए यहाँ पे इससे थोड़ा सा नीचे की तरफ ही हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे, ताकि जब हम इसे लास्ट में बंद करें सिलाई करके तो वो हिस्सा जो है अच्छा दिखाई दे। तो यहाँ पे हमने मार्क कर दिया है। अब जो हमने मार्क किया उससे थोड़ा सा और आगे की तरफ से ही हम यहाँ पे फोल्ड करेंगे और बिल्कुल पतला सा ही फोल्ड करना है। और फिर हम यहाँ साइड से एक सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर। तो इस तरीके से भी जो है आप इस हैट को आसानी से लगा सकते हैं।
तो ये जो मैं आज तरीका आपको सिखा रही हूँ ये बहुत ज़्यादा ही आसान है। अगर आपने पहले कभी Scarf नहीं सिला है तो भी आप सिल सकते हैं इसे देख के। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल बराबर करते हुए हम इसमें सिलाई लगा देते हैं। हमने इसे यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब इसे हम यहाँ पे सर्कल में देखिए बराबर करेंगे। तो यहाँ नीचे से हम पहले Scarf को हमारे सीधा कर लेते हैं। तो यहाँ से हमें Scarf को बराबर करते जाना है और जहाँ पे हमें इस हैट को अटैच करना है यहाँ तक जो है हम बराबर इसे इस तरह पकड़ेंगे और इसे हमें मार्क कर देना है, यानी इसका सेंटर पॉइंट हमें लेना है। यहाँ पे पहले हम पिन लगा देंगे। तो देखिए इस कैप को इसे ही बराबर करेंगे, इसका भी सेंटर पॉइंट हमें चाहिए। तो यहाँ पे मैंने निशान लगा दिया है। उसके बाद में हमारा जो Scarf है इसका जो सेंटर पॉइंट है इस पर भी हम मार्क कर देते हैं। तो इस तरह से जो है लगाने में आसानी हो जाती है, आपकी कैप यहाँ वहाँ नहीं होगी। और फिर बिल्कुल सेंटर में इसे बराबर रखते हुए हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। तो जो ये कॉर्नर वाला हिस्सा है इसे हमें Scarf के अंदर की तरफ कर देना है ताकि ये कोना बिल्कुल भी दिखाई ना दे। उसके बाद में जो सिलाई हमने लगाई थी पहले फोल्ड करके Scarf के ऊपर, सेम उसी के ऊपर ही हम डबल सिलाई लगाएंगे और हमारी जो ये हैट है उसे हम अटैच करेंगे यहाँ पे। आप चाहे तो सिंगल सिलाई भी इस पर लगा के छोड़ सकते हैं, आ, लेकिन आ, हम जो है इसके ऊपर डबल सिलाई लगाएंगे क्योंकि हम ये नमाज़ के लिए बना रहे हैं, हमें जो है रोज़ रोज़ इसे इस्तेमाल करना होता है। तो इसे देखिए डबल मैंने यहाँ से घुमा दिया है। फिर हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। इस Scarf को अगर आपके पास पुराना दुपट्टा है कॉटन का तो उसमें भी बना सकते हैं, लेकिन बस उसकी चौड़ाई ज़्यादा होनी चाहिए। या अगर आपको fabric अलग से ख़रीदना है तो आप जो है सिक्सटी विद वाला fabric ही खरीदिए जिसमें आप बना सकते हैं। उसके बाद में हमें जो है इसके अंदर फ्रिल लगानी है। तो ये जो मैंने फ्रिल दो हिस्से में कट करके रखी थी, पहले हम इसे जॉइंट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोनों फ्रिल को रख दिया है। तो इस हिस्से को हमें बराबर करते हुए और जो हमारी ये वाली फ्रिल वाला हिस्सा है यहाँ से हम इसे पकड़ के जॉइंट करेंगे। तो देखिए यहाँ से हम इसे बराबर कर लेते हैं और यहाँ हमें जो है वो डबल सिलाई लगा देना है। तो यहाँ पे देखिए हमारी डबल सिलाई भी हो चुकी है। सबसे पहले हमें फ्रिल तैयार करनी है। तो फ्रिल तैयार करने से पहले हमें जो है फ्रिल में ही साइड में सिलाई लगानी होगी, यानी एक तरफ हम इसमें बारीक सिलाई लगा देंगे। अगर आपको सिलाई नहीं करनी है तो आप डायरेक्ट पीको भी करा सकते हैं एक तरफ। तो यहाँ पे बिल्कुल बारीक हम दो बार फोल्ड करेंगे और पूरी फ्रिल पे हम एक सिंगल सिलाई लगा देंगे इसके अंदर। देखिए इस तरह से आपको फोल्ड करना है, बहुत ही बारीकी से, जिस तरह से कुर्ते वगैरह में सिलाई रहती है बिल्कुल उसी तरह से हम इसमें सिलाई लगा रहे हैं। और इस फ्रिल को जो है सिलाई लगाने के बाद हम डायरेक्ट हमारे Scarf में अटैच करेंगे।
तो हमने देखिए सिलाई भी लगा दी है। अब हमारे Scarf में हम फ्रिल को अटैच करेंगे। तो उसके लिए जो है हम फ्रिल को देखिए इस तरह से ले लेते हैं। जहाँ पे हमने सिलाई लगाई है वहाँ पे नहीं, जहाँ पे जो ये वाला हिस्सा हमारा रह गया है यहाँ से हम इसके अंदर अटैच करेंगे। तो हमें देखिए इस तरह बराबर कर लेना है, यानी हमारा जो ये सीधा वाला हिस्सा है देखिए Scarf का और फ्रिल का दोनों एक के ऊपर एक इस तरह से रहेगा। तो इस पे जो है हम छोटी छोटी प्लेट्स इस तरह बनाते चले जाएंगे। अगर आपको डायरेक्ट नहीं आता है तो आप पहले फ्रिल के ऊपर छोटे छोटे प्लेट्स बना लीजिए, उसके बाद में आप जॉइंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे देखिए इस तरह से। और मेजरमेंट के लिए देखिए मैंने यहाँ पे जो है कुछ निशान नहीं लगाया, डायरेक्ट ही मैं इसके अंदर प्लेट्स डाल रही हूँ। पर मैंने देखिए यहाँ पे एक निशानी यूज़ की है, यानी जितना मेरी मशीन की ये लाइन आपको दिखाई दे रही है बस इस लाइन पे पहुँचते ही मैं यहाँ से फोल्ड कर रही हूँ। यानी मेरे पास जो है सेम सेम साइज़ में उतनी सेम दूरी पे ही एक एक प्लेट्स यहाँ पे डलेंगे। तो आप चाहें तो डायरेक्ट भी जो इसके अंदर निशान लगा के प्लेट्स इस तरह से डाल सकते हैं। तो सारी फ्रिल को जो है हमें Scarf में इसी तरह से लगा देना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा करीब करीब में प्लेट्स बनाने हैं तो आपकी फ्रिल की जो लंबाई है वो और ज़्यादा आपको लेनी होगी। तो यहाँ पे जो है मुझे बहुत ज़्यादा करीब करीब में प्लेट्स नहीं डालनी है, इसलिए मैं यहाँ पे इतनी दूरी पे एक एक प्लेट्स डाल रही हूँ। तो सारी फ्रिल देखिए मैंने यहाँ पे लगा दी है और थोड़ी सी एक्स्ट्रा थी वो मैंने कट कर दी। उसके बाद में इसे टर्न करेंगे हम और इसके ऊपर से एक सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे हम पूरी सिलाई इस तरह लगा देंगे। उसके बाद में लास्ट में हमें यहाँ पे इसे बंद करना है। ये जो खुला वाला हिस्सा आगे का रह गया था, तो जो भी हमारे फेस की गोलाई होती है उसका हाफ लेके यहीं से हमें बंद करना है इसे। तो यहाँ पे हम डबल सिलाई लगा के इसे बंद कर देंगे, क्योंकि ये फैब्रिक जो है वो क्रैप वाला फैब्रिक है, तो ये थोड़ा सा पहनने के बाद में फेस पे स्लिप भी हो सकता है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि ज़्यादा मतलब स्लिप हो रहा है तो आप जो है पतली सी डोरी बना के आपका जो फेस वाला हिस्सा है वहाँ पे आप दो डोरी लगा सकते हैं, जिसे आप जो है गर्दन के नीचे टाई कर सकते हैं या फिर बाहर से भी आप चाहें तो इसे टाई कर सकते हैं। तो लास्ट में इसके ऊपर जो है मैं दो डोरी लगा दूँगी। तो इस तरह से देखिए इसे हम डबल सिलाई करके कंप्लीट कर देंगे। तो हमारा नमाज का Scarf यहाँ पे बिल्कुल रेडी हो चुका है और ये फ्रिल जो हमने लगाई इसी वजह से हमारे Scarf की जो है लेंथ भी बढ़ गई है और ये काफ़ी खूबसूरत भी दिखाई दे रहा है। अगर आप नॉर्मल fabric में ये Scarf बनाना चाहते हैं तो आप उसके लिए कम से कम 3 मीटर तक fabric ले लें और ज़्यादा विथ का लेंगे तो आपका जो Scarf है वो लंबाई में ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको मेरा वीडियो ज़रा ही पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआ में याद रखिए। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।